हाय दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं कि stock market में GTT का मतलब क्या होता है, GTT को हमें कब यूज में लेना चाहिए, सारी बातें इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं। जो मैं यहाँ पे इंटरफेस यूज में ले रहा हूँ वो zerodha के kite ऐप का इंटरफेस यूज में ले रहा हूँ, लेकिन चाहे आप कोई सा भी इंटरफेस यूज में ले, कोई सा भी ब्रोकर यूज में ले, उनका जो मीनिंग होता है, उसका मतलब होता है, वो सेम ही होता है सभी ब्रोकर्स के लिए। तो यहाँ पे हम जानने वाले हैं GTT को। अगर हम थोड़ी देर के लिए GTT को साइड में कर दें और अगर हम किसी स्टॉक को यहाँ पे बाय करते हैं नॉर्मली, तो यहाँ पे आ, किसी स्टॉक को जब हम बाय करने जा रहे होते हैं तो वो जो आपका ऑर्डर लगता है वो पूरे दिन भर के लिए लगता है। यानी कि अगर आपका ऑर्डर उस दिन भर के में एग्जीक्यूट हो जाता है तो ठीक है, अदरवाइज आपका जो ऑर्डर है वो at the end of day यानी साढ़े तीन बजे तक आपका ऑर्डर कैंसिल हो जाता है। लेकिन GTT के केस में क्या होता है दोस्तों, gtt order वो इन्वेस्टर्स लगाते हैं या उन इन्वेस्टर्स के लिए होता है जो पूरे दिन भर मार्केट को ट्रैक नहीं कर सकते, पूरे दिन भर मार्केट में stocks को देख नहीं सकते। तो वो लोग क्या करते हैं कि आप एक प्राइस सेट कर देते हैं कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे जैसे अभी ONGC का स्टॉक है, ONGC का स्टॉक एक सौ सत्तावन रुपये का यहाँ पे चल रहा है। अब आपने सोच रखा है कि इसकी प्राइस जब एक सौ पचास रुपये आ जाएगी जब मेरा ये ऑर्डर लग जाना चाहिए, लेकिन हो सकता है कि आज के दिन में ये प्राइस नहीं आए तो फिर कल आप वापस से इस चीज़ को चेक करोगे। तो आप इस, आपको इस चीज़ को बार बार में पर डे चेक नहीं करना है कि इसकी प्राइस एक सौ पचास आई है नहीं आई है। बस आपको तो यहाँ पे एक GTT order लगा देना है। GTT का मतलब है गुड्स टिल ट्रिगर, तो GTT का ऑर्डर आपको लगा देना है, यानी कि आपको कहीं पे एक सौ पचास रुपये की प्राइस डालनी है और जैसे ही एक सौ पचास प्राइस आए, चाहे वो कभी भी आए, आज आए, कल आए, दो दिन बाद में आए, दस दिन बाद में आए, आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए। तो उसके लिए हम GTT ऑर्डर्स लगाते हैं। तो इस वीडियो में मैं केवल आपको बाय का एग्जांपल देके समझाऊंगा। अगर आपको सेल का एग्जांपल समझना है तो सेल में दो ऑप्शन आते हैं, सिंगल का और oco का, तो वो आपको अलग वीडियो मिल जाएगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। लेकिन मैं यहाँ पे केवल बाय का ऑप्शन मैं आपको यूज करके बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पे बाय करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे बाय का ऑप्शन दबाना है, यहाँ पे सिंगल का ऑप्शन है, oco का ऑप्शन डिसेबल रहता है बाय के केस में। यहाँ पे ट्रिगर प्राइस, ट्रिगर प्राइस का मतलब आप जानते हो कि ट्रिगर प्राइस क्या होती है। जब भी यहाँ पे आप कोई प्राइस सेट करते हो वो प्राइस हिट कर जाती है तो आपका जो ऑर्डर है एक्सचेंज में चला जाता है और जो प्राइस आप देते हो वो प्राइस जैसे ही आती है वो आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। तो लेट सपोज कि अभी इसकी प्राइस एक सौ सत्तावन रुपये चल रही है और आप इस स्टॉक को एक सौ पचास रुपये के अंदर बाय करना चाहते हैं, तो जो प्राइस में आप बाय करना चाहते हैं वो प्राइस आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए। मैं इसको 150 में बाय करना चाहता हूँ यहाँ पे, ओके। लेकिन और यहाँ पे ट्रिगर प्राइस आपको एंटर करनी है। ट्रिगर प्राइस हमेशा आपकी जो करंट प्राइस है और आपके द्वारा दी हुई प्राइस है उसके बीच में होनी चाहिए हमेशा। और मोस्टली केसेज के अंदर तो आ, मैं तो यहाँ पे सेम ही लगा देता हूँ ट्रिगर प्राइस और यहाँ पे जो, आ, जो जिस प्राइस में मुझे ख़रीदना है, ताकि क्या होता है कि साथ के साथ आपका ऑर्डर एग्जीक्यूटिव हो जाता है जैसे ट्रिगर प्राइस हिट होती है। तो इस तरह से अगर आपको ऑर्डर लगाना है, अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या लगाया है, यहाँ पे मैंने लगाया है कि ओ एन जी सी की प्राइस चल रही है वन एक सौ पचास रुपये, मैं इस एक सौ सत्तावन रुपये मैं इसको बाय करना चाहता हूँ, मैं इसको बाय करना चाहता हूँ एक सौ पचास की रेट में। तो ये जब भी एक सौ पचास रुपये इसकी रेट आएगी, चाहे आज आए, चाहे कल आए, चाहे दस दिन बाद में आए, चाहे एक महीने बाद में आए, मेरा यहाँ पे जब भी एक सौ पचास की रेट आएगी तब मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाना चाहिए। तो इस केस में हम यहाँ पे GTT order लगाते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे क्रिएट GTT करके बताता हूँ। तो देखिए GTT order यहाँ पे क्रिएट हो गया है। तो GTT order जब आप क्रिएट करते हैं तो आपके ऑर्डर्स के अंदर GTT सेक्शन के अंदर जाके दिखाता है और यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको दिखा रहा है एक्टिव, यानी आपका जो GTT का ऑर्डर है सिंगल का बाइक के लिए यहाँ पे एक क्वांटिटी के लिए ऑर्डर लग गया है। एक सौ सत्तावन की अभी लास्ट ट्रेडिंग प्राइस चल रही है और आप इसको 150 में आप इसको बाय करना चाहते हैं। तो इस तरह से आप GTT ऑर्डर्स लगा सकते हैं बाय के केस में। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप के द्वारा दी हुई प्राइस कभी भी आए, उस प्राइस में आप किसी स्टॉक को बाय करना चाहते हैं तो आप GTT ऑर्डर्स लगा सकते हैं। सेल के लिए अलग वीडियो बना रखा है, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you.